यूइस कैपिटल बिल्डिंग के पास एक गाड़ी ने दो पुलिस कर्मियों को टकर मार्दी कार की टकर से अफसर की मौत संदिक्द के मारे जाने की खबर भी सामने आई ही कैपिटल बिल्डिंग को बंद कर दिया गया है बंगला देश में एक 19 साल के शक्स को गिरफतार करने की खबर सामने आई है प्रधान मंतिम नरीद रमूदी और शेक हसीना का मजाक उडाने पर 14 साल की सजा भी हो सकती है राहुल गांधी ने शुकरुआर को हावर्ट्स कैनेडी स्कूल के प्रोफेसर निकोलस बर्ण के साथ लाइफ बातचीत में भारत में चल रहे किसाना दोलन, लॉकडाउन और ईवियम का जिक्र कर सरकार की काम करने के तरीके पर सवाल उठाए है और उन्होंने लदाक में भारतिय सेना ने 132 साल पुराने 130 मिलिटरी फर्म बंद किये, 30 मार्च को इसे बंद करने की घोशना हुई, साथ ही दिल्ली चावनी में इन फर्म्स को बंद करने को लेकर एक कारिकरम भी आयोजित किया गया मुख्यमंतरी नितिश कुमार ने कहा कि नवादा में हुए लोगों की मौत के मामले में पूरी जांचों की मुख्याले से शुक्रवार को विशेश टीम घटनास्तल पर जांच के लिए भेजी गई देश में कोरोना संकरमंट की सिति भयावय होती जारी है बीते 24 गंटे में 89,019 नए मरीज सामने आए 44,176 संकरमित ठीक हुए हैं जबकि इस महामारी से 713 लोगों की मौत हुई है एक्टिफ केस की संख्या में 44,123 की बढ़ोतरी हुई है बोपाल में लगतार दूसरे दिन पासो से ज़्यादा नए संकरमित मिले यहां एक हफते में संकरमंट दर करीब 9 फीसिती बढ़कर 20.08 फीसिती हो गया है सलमान खान ने शॉर्ट फॉर्म वीडियो आया पर चिंगारी में इंवेस्मेंट किया है बैंगलोरू बेस्ट कंपनी ने शुकरवार को इस बात का अलान किया कंपनी ने कहा कि बहुत खुशी की बात है कि सलमान खान हमारे ग्लोबल ब्रैंड एंबैसडर और इंवेस्टर के तौर पर ऑन बोड आए भारत में आठ अन खेलों की प्रोफेशनल लीग की शुरुआत हो चुकी है उस्ट्रेलिया पाकिस्तान सहित पुरी दुनिया में 15 क्रिकेट लीग का आगाज होगा द्योगपती मुकेश अंबानी के रोलाइंस इंडस्ट्रीज लेमिटेड ने शुकुरुआर को कहा कि उसे अपने तेल रासायन कारुबार को अलागिकाई बनाने के लिए शेयर धार को और कर्जदाताओं से मन्जूरी मिल गई है